तो है गाइस वेलकम बाक तो माइट वीडियो जोज एट महीं आम आताना होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं हॉंडा शाइन के सर्विस कोस्ट के बारे में जिसमें कि दोस्तों मैं बात करूंगा उसकी फ्री सर्विसेस से र आफ्टर मार्केट और टेकनीशन की क्या विबिलीटी होती है उसी के बारे में भी बात करेंगे इसी वीडियो के अंदर और लास्ट में दोस्तों जो कि सबसे जादा इंपोर्टन रहेगा रुपीस पर किलोमेटर के सबसे आपको मिंटेनेंस कोस्ट कितना आ जाता है इस और इसी के सेГमेंट की दूसरी काड़ियो के कमपैरिजेन में कितना सस्ता होता है या फिर कितना महेंगा होता है इस गाड़ी को मिंटेन करना वह भी समझ लेंगे इसी जाहां! फिर करगते हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत जादा इंफॉर्मेटव होने वाला है। द तो दोस्तों इस गाड़ी के अंदर जो एंजन ओल के पैसिटी आती है वो 800 ml की आती है हॉंडा यूज करता है हॉंडा लूप का 10W 30 ग्रेट का सेमी सिंथेटिक ओई जिसकी कॉस्टिंग आ जाएगी दोस्तों आपको 345 रूपीज की दोस्तों इसी के साथ आते हैं इसके अग अगले पॉइंट के ऊपर जो कि रहेगा इसका चेन मेंटेनेंस चेन की क्लेनिंग और ओइलिंग तो दोस्तों हर 4000-5000 किलोमेटर के टाइम पर आपको चेन की क्लेनिंग और ओइलिंग करवानी रहेगी अगर आप यह ऑथराइज सर्विस से करवाते हैं तो आपको 120 रुपी पावर ट्रेंड बहुत अच्छा मिलेगा साथ में आपकी चेन की लाइफ भी काफी अच्छी हो जाएगी दोस्तों इसी के साथ आते हैं इसके अगले पॉइंट के उपर जो कि रहेगा इसका फ्री सर्विस तो दोस्तों हमको तीन फ्री सर्विस मिलती है इसके अंदर जो इसके खाल आयेगी वह काईगी 750 km to 1000 km of 15 to 30 days मैं तो जो सेकंड फ्री सर्विस आ जाएगी दोस्तों वह है आपको अपको 596 रुपीज का जिसके अंदर आपका ओयल चेंज होगा, ओयल फिल्टर चेंज होगा, हेड और रिंग चेंज होगी, साथ में चेंड की क्लीनिंग न लूबिंग हो जाएगी. दोस्तों जो रूपा फिल्टर चेंज होगा, rare brake shoes भी change हो जाएंगे साथ में chain की cleaning and lubing हो जाएगी जिसका cost आजाएगा दोस्तों आपको 1138 रुपीज का दोस्तों जो third free service है उसके अंतर आपका oil change हो गा oil filter change हो जाएगा, spark plug change हो जाएगा, air filter भी change हो जाएगा साथ में chain की cleaning and lubing हो जाएगी 805 रुपीज का आपको maintenance cost आएगा दोस्तों third free service का, तो दोस्तों जो total free services के maintenance cost है वो आपको आजाएगा 2539 रुपीज का free services में अब इसी के साथ आते हैं इसके अगले point के उपर जो की रहेगा इसका paid service तो दोस्तों जो इसका interval रहेगा वो 6000 km या 6 months में हर paid service का interval रहेगा जिसके अंदर आपको paid service करवानी रहेगी चाहें तो आप service center पे भी करा सकते हैं चाहें आप तो आप बाहर भी market में भी करा सकते हैं क्योंकि Honda's के engine को बाहर में mechanics easily समझ लेते हैं easily कर भी देते हैं और parts की availability after market भी काफी हो जाती है 5-10% का easy discount भी मिल जाता है इसी के साथ तो यह काफी जादा beneficial हो जाता है आपके लिए दोस्तों इसी के साथ आते हमारे अगले point के उपर जो की रहेगा इसके parts का prices क्या होता है जो regularly running है तो उसके अंदर आपको सबसे पहले आ जाएगा air filter 147 का air filter आएगा oil 345 का Honda Loop का आजाएगा आपको और फिल्टर आपको 83 रुपीज का आएगा दोस्तों 300 रुपीज का इसका fuel filter है वो आजाएगा साथ में आपका जो chain sprocket है दोस्तों वो आएगा 900 रुपीज का 65 रुपीज का आपका drum rubber आजाएगा और 200 रुपीज उसको replacement charges में देना पड़ेगा तो यह टोटल आपका chain का हो जाएगा खर्चा साथ में स्पार्क प्लग आपका 110 रुपीज का है और ब्रेक शू फ्रेंट हाएगा 3 290 रुपीज को रेर भी 290 रुपीज का सेम ब्रेक शू यूज होती है तो इसी के साथ आजाते हमारे लास्ट और सबसे जादा important point के उपर जोकी रहेगा इसका रुपीज पर किलोमेटर के सबसे आपको maintenance cost कितना आजाता है तो इस गाड़ी का maintenance cost आएगा वो 21.15 पैसा पर किलोमेटर का आता है जो की काफी जादा अच्छा है हॉंडा के service network और reliability को देखते हुए काफी अच्छा maintenance cost है जो की हॉंडा प्रोवाइट करता है उपको तो दोस्तो आई होप यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा informative लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कर दीजेगा सब्सक्राइब कर दीजेगा चैनल को और बल नोटिफिकेशन भी दवा दीजेगा उसी के साथ ताकि बाड़ी लेनी है या नहीं लेनी है तो थैंक यू सो मुच फो वाचिंग दिस वीडियो बाड़ी टेक केर आंड चाओ